नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, आज हम बात करेंगे कालमेघ, जिसे कल्पनाथ भी कहते हैं। आज हम इसी के विषय में बात करेंगे। दोस्तों, भारत को जड़ी बूटियों के मामले में एक समृद्ध देश माना जाता है। सदियों से यहाँ आयुर्वेदिक चिकित्सा पद्धति की मदद से विभिन्न बीमारियों का इलाज किया जा रहा है। इस उपचार पद्धति की खास बात यह है कि इसमें प्राकृतिक सामग्रियों का उपयोग किया जाता है, जिसमें औषधि गुणों से समृद्ध पौधों की अहम भूमिका होती है। दोस्तों, इन्हीं पौधों में शामिल है कालमेघ। यह एक गुणकारी पौधा है जो कई शारीरिक समस्याओं से निजात दिलाने में मदद करता है। आज हम आपको कालमेघ के फायदे से लेकर कालमेघ का उपयोग और कालमेघ के कई बेहतरीन जानकारी देने जा रहे हैं। इसलिए स्वास्थ्य के लिए उपयोगी माने जाने वाले इस पौधे की खासियत को ध्यान से सुनिए। दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि कालमेघ क्या है। दोस्तों, कालमेघ एक ऐसा पौधा है जो ज़्यादातर घर के आसपास या फिर जंगली इलाकों में पाया जाता है। कालमेघ, जिसे कल्पनाथ व हरा चिरता, भूनिम्ब नामों से भी जाना जाता है। कालमेघ का वैज्ञानिक नाम एंड्रोग्राफिस पैनिकुलाटा है। यह पौधा हरे रंग का होता है और इसकी पत्तियों की बनावट मिर्च के पौधों जैसी होती है। इसके स्वास्थ्य फायदों को देखते हुए अब नर्सरी में भी यह देखा जाने लगा है। इसकी पत्तियों का स्वाद कड़वा होता है, बहुत कड़वा। कालमेघ को महातिक्त और ग्रीन चिरेता नाम के अलावा भारत में अलग-अलग क्षेत्र में, अलग-अलग भाषाओं में, बोलचाल की भाषाओं में कई नामों से जाना जाता है। दोस्तों, अब हम आपको कालमेघ के स्वास्थ्य फायदों के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं। दोस्तों, सर्वप्रथम डायबिटीज शुगर के लिए। दोस्तों, कालमेघ एक जड़ी बूटी है और इसके औषधीय उपयोग को देखते हुए दक्षिण पूर्व एशियाई देशों में व्यापक रूप से इसकी खेती की जाती है। इसका उपयोग डायबिटीज की समस्याओं से बचने के लिए भी किया जाता है। दरअसल कालमेघ में एंटीबायोटिक गुण पाए जाते हैं जो डायबिटीज की स्थिति में आपको सुरक्षा प्रदान करते हैं। चूहों पर किए गए एक वैज्ञानिक अध्ययन के अनुसार भी यह देखा गया कि कालमेघ के पौधे के पौधों के अर्क का सेवन टाइप वन डायबिटीज के लिए प्रभावी रूप से कार्य कर सकता है। दोस्तों, नेक्स्ट, हृदय स्वास्थ्य के लिए। दोस्तों, हृदय को स्वस्थ बनाए रखने के लिए कालमेघ का सेवन किया जा सकता है। ऐसा इसलिए मुमकिन है क्योंकि कालमेघ में एंटी थ्रोम्बोटिक क्रिया, जिसे रक्त के थक्कों को रोकने की क्रिया कहते हैं, यह गुण इसमें पाई जाती है। एक वैज्ञानिक अध्ययन के अनुसार यह बताया गया कि यह क्रिया धमनियों का पतला कर रक्त प्रवाह में काफ़ी सुधार कर सकती है। इससे हृदय रोग के होने का खतरा कम होता है। नेक्स्ट, कैंसर की स्थिति में। दोस्तों, कालमेघ कल्पनाथ कैंसर की स्थिति में और इसके कारण होने वाले जोखिम से बचने के लिए भी कालमेघ के पौधों का इस्तेमाल किया जा सकता है। ऐसा इसलिए मुमकिन है क्योंकि इसमें एंटी कैंसर गुण पाया जाता है। इसके साथ साथ कालमेघ में एंड्रोग्राफोलाइड नामक बायोएक्टिव भी पाए जाते हैं, जो ल्यूकेमिया, एक प्रकार का ब्लड कैंसर, स्तन कैंसर, फेफड़ों के कैंसर और मेलेनोमा कोशिकाओं, मेलेनोमा सेल्स कैंसर का एक प्रकार, इसके सहित अन्य विभिन्न तरह के कैंसर से बचाव करने के लिए सक्रिय रूप से कार्य करता है। नेक्स्ट, अनिद्रा की समस्या में इंसोम्निया। दोस्तों, नींद की समस्या कई कारणों से पनप सकती है, जिसमें चिंता, स्ट्रेस को मुख्य रूप से गिना जाता है। इस समस्या से बचने के लिए कालमेघ का सेवन फायदेमंद साबित हो सकता है। ऐसा इसलिए मुमकिन है क्योंकि कालमेघ एक एंटी स्ट्रेस एजेंट की तरह कार्य करता है, जो स्ट्रेस को दूर कर अनिद्रा की समस्या, इंसोम्निया की समस्या से छुटकारा दिला सकता है। नेक्स्ट, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए। दोस्तों, रोग प्रतिरोधक क्षमता हमारे शरीर को स्वस्थ बनाए रखने के लिए बेहद ज़रूरी होती है। रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत बनाने के लिए भी कालमेघ का सेवन किया जा सकता है। कालमेघ में इम्यूनो मॉड्यूलेटरी गुण पाया जाता है, जबकि यह गुण प्रतिरक्षा क्षमता को बढ़ाने के लिए सक्रिय रूप से कार्य कर सकता है। नेक्स्ट, कॉमन कोल्ड से बचने के लिए। दोस्तों, कॉमन कोल्ड और इन्फ्लुएंजा की समस्या से बचने के लिए भी कालमेघ का इस्तेमाल फायदेमंद हो सकता है। वैज्ञानिकों के द्वारा किए गए एक अध्ययन के अनुसार यह बताया गया कि कालमेघ का उपयोग कॉमन कोल्ड से बचने के लिए किया जा सकता है। नेक्स्ट, वायरल संक्रमण में दोस्तों, वायरल संक्रमण से बचने के लिए कालमेघ का सेवन किया जा सकता है। दरअसल कालमेघ में एंटीवायरल गुण पाए जाते हैं जो वायरल संक्रमण को रोकने में सहायता करता है। इसके लिए परिस्थिति पर निर्भर करता है। अपने नज़दीकी डॉक्टर से परामर्श कर कालमेघ का अर्क लिया जा सकता है, क्योंकि डोज उसके परिस्थिति पर ही निर्भर होगी। नेक्स्ट, लीवर को स्वस्थ रखने के लिए। दोस्तों, लीवर का स्वास्थ्य संतुलन बनाए रखने के लिए भी कालमेघ के फायदे देखे जाते हैं। इसके लिए कालमेघ की पत्तियों के अर्क का सेवन किया जाता है। दरअसल कालमेघ की पत्तियों में हेप्टोप्रोटेक्टिव गुण पाए जाते हैं। इसके अर्क का सेवन लीवर और रीनल डैमेज, किडनी डैमेज से सुरक्षित रखने में मदद करता है। नेक्स्ट, घाव भरने के लिए। दोस्तों, कालमेघ को एक चिकित्सीय गुणों वाले पौधे की श्रेणी में गिना जाता है। इसके अतिरिक्त एक वैज्ञानिक अध्ययन के अनुसार यह बताया गया कि कालमेघ के अर्क का सेवन करके घाव को ठीक किया जा सकता है। नेक्स्ट, अपच, इंडाइजेशन की समस्या में। दोस्तों, अगर आप अपच की समस्या से परेशान हैं, पेट की समस्या आपकी बनी रहती है, तो इस समस्या का हल भी आपको कालमेघ के जरिए मिल सकता है। कालमेघ में ऐसे गुण पाए जाते हैं जो अपच की समस्या को दूर कर सकता है। नेक्स्ट दोस्तों, कालमेघ को किस प्रकार उपयोग किया जाता है? दोस्तों, कालमेघ चूर्ण का सेवन पानी के साथ किया जाता है। इसकी पत्तियों के अर्क का सेवन किया जाता है जो होम्योपैथिक मदर टिंचर के रूप में मिलता है। वैसे घर पर भी आप इसका रस निकाल सकते हैं। इसकी पत्तियों के पेस्ट को घाव पर लगाया जा सकता है। कालमेघ की पत्तियों को ब्लेंडर में पानी के साथ घोलकर जूस के रूप में पी सकते हैं। कब खाएं? कालमेघ का सेवन आप दिन में किसी भी समय कर सकते हैं। कितना खाएं? दिन भर में एक चम्मच कालमेघ चूर्ण का सेवन किया जा सकता है। दिन में कालमेघ की one by four table spoon या one by two table spoon की दो खुराक ले सकते हैं। इसके अलावा कालमेघ की आठ से दस पत्तियों को एक कप पानी के साथ जूस बनाकर या उबाल कर भी सेवन किया जाता है, या होम्योपैथिक मदर टिंचर दस बूंद आधे कप गर्म पानी के साथ सुबह शाम लिया जाता है।
नेक्स्ट, कालमेघ के कैप्सूल भी बाजार में उपलब्ध हैं। हालांकि कालमेघ की सटीक मात्रा का सेवन जानने के लिए आपके रोग के परिस्थितियों को समझकर ही सही मात्रा बताया जाएगा, इसलिए आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, फिर हम मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।